कोशिश करो Gene pool क्या होता है। Gene pool, Gene pool और जर्म प्लाज्म कंजर्वेशन, डेफिनेशन ये मान लीजिए दोनों की सेम टू सेम है। हम कहेंगे कि किसी भी एक स्पीसीज के अंदर जितने भी Gene हैं और जितने भी उसके एलील हैं वो सब क्या है, Gene pool है। कोई भी एक स्पीसीज है, इस स्पीसीज के अंदर जितने भी Gene हैं और उस Gene के अंदर जितने भी एलील हैं वो सब एलील क्या है, Gene pool बनाते हैं। अब यहाँ पर ये Gene pool का जो मेन कंसेप्ट है ना वो बेसिकली बेस्ड है Hybridization पर। किस पर बेस्ड है? Hybridization पर। इसको ऐसे समझना आप, जहां पर Hybridization जितना अच्छे तरीके से हो जाएगा, मतलब जो स्पीसीज आपस में हाइब्रिडाइज कर सकती हैं, जैसे कि मैंने कहा मान लीजिए ट्रिटिकम एस्टिवम, मैंने क्या कहा, मैंने कहा ट्रिटिकम एस्टिवम, और एक मैंने कहा ट्रिटिकम ड्यूरम। अब आपको पता है ट्रिटिकम क्या होता है भाई, जीनस है। किसी भी बॉटनिकल नेम में पहला नाम क्या होता है, जीनस, दूसरा नाम क्या होता है वहां पर, स्पीसीज। ऐसे ही यहां पर भी जीनस और यहां पर स्पीसीज। अब आप खुद ही सोचिए कि मान लीजिए अब जी ट्रिटिकम एस्टिवम, अब इस ट्रिटिकम एस्टिवम में दो वैरायटी हैं, एक है वैरायटी ए और एक है वैरायटी बी, ठीक है। और यहाँ पर भी मान लीजिए दो वैरायटी हैं, एक है वैरायटी ए और एक है वैरायटी बी, ठीक। अब यहाँ पर मैं Hybridization कराना चाहूँ तो हम मुझे फर्टाइल प्लांट किस जगह मिलेगा? अगर मैं यहाँ पर वैरायटी ए और बी का Hybridization कराऊं तो यहाँ पर मुझे हंड्रेड परसेंट फर्टाइल प्लांट ही मिलेगा, यहाँ पर मुझे हंड्रेड परसेंट फर्टाइल प्लांट मिलेगा। और यूजुअली आजकल देखो ब्रीडिंग प्रोग्राम में यही हो रहा है, ट्रिटिकम एस्टिवम, यहाँ पर स्पीसीज एक ही होनी चाहिए, यानी एक ही स्पीसीज है और उस स्पीसीज की ढेर सारी वैरायटीज हैं, उन वैरायटी के बीच में आप क्रॉसिंग कराओ, Hybridization कराओ, हंड्रेड परसेंट फर्टाइल प्लांट आपको मिलेगा, फर्टिलिटी हंड्रेड परसेंट मिलेगी। लेकिन अगर वही मैं ट्रिटिकम एस्टिवम के एक प्लांट को क्रॉस करा दूं ट्रिटिकम ड्यूरम के एक प्लांट के साथ, मान लीजिए यहाँ पर मैं वैरायटी, इस वैरायटी ए का क्रॉस करा दूं इस वाली वैरायटी के साथ, तो यहाँ पर मुझे जो प्लांट मिलेगा ना वो ज़रूरी नहीं है कि फर्टाइल होगा क्या नहीं होगा, उसमें फर्टिलिटी कम ही मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर हमने स्पीसीज बदल दी। यहाँ पर इस एस्टिवम के प्लांट को हम क्रॉस करा रहे हैं ड्यूरम के साथ, हमने यहाँ पर स्पीसीज बदल दी तो फर्टिलिटी कम हो गई। तो यहाँ पर Gene pool वही बताने की कोशिश कर रहा है कि एक स्पीसीज के अंदर जितने भी Gene हैं, जितने भी एलील हैं, वो अपना एक Gene pool बनाते हैं और उस Gene pool के अंदर Hybridization जो है वो जो रेशो होता है, सक्सेस रेशो होता है, वो ज़्यादा होता है, यानी कि Hybridization जो है वो अपने Gene pool में बनाए। जैसे ट्रिटिकम एस्टिवम है तो इसकी स्पीसीज ने अपना अलग Gene pool बना लिया, इसने अपना अलग Gene pool बना लिया। जो ड्यूरम है, ड्यूरम ने अपना एक अलग Gene pool बना लिया, इसने अपना एक अलग Gene pool बना लिया। यानी इस Gene pool के अंदर जितने भी एलील Gene होंगे, जितने भी प्लांट होंगे, जैसे इस Gene pool के अंदर ये दो वैरायटी आती हैं, इनके बीच में Hybridization कराओगे तो हंड्रेड परसेंट फर्टिलिटी मिलेगी।
इसने अपना एक Gene pool बना लिया, इनके भी वैरायटी के बीच में Hybridization कराओगे तो 100% फर्टिलिटी मिलेगी। और जैसे ही आप एक Gene pool के प्लांट को किसी दूसरे Gene pool के प्लांट से क्रॉस कराओगे तो फर्टिलिटी वहां पर धीरे धीरे कम हो जाएगी। वही बताने की कोशिश करता है Gene pool. तो Gene pool एक पर्टिकुलर स्पीसीज को लेकर के चल रहा है कि इस स्पीसीज का, ये जो पर्टिकुलर स्पीसीज है, इस स्पीसीज के जितने भी Gene हैं, एलील हैं, वो अपना एक Gene pool बनाते हैं जिसके अंदर अच्छे से Hybridization हो सके। इसी बेसिस पर ये जो Gene pool है ना, वो तीन प्रकार का है। ये Gene pool कितने प्रकार का है? तीन प्रकार का है, जिसमें एक है Primary gene pool, ठीक है, दूसरा है Secondary gene pool और तीसरा है tertiary gene pool. Primary gene pool के अंदर Hybridization बहुत आसानी से हो जाता है, ईजिली हाइब्रिडाइज। यहाँ पर Hybridization जो है वो बहुत आसानी से हो जाता है। Primary gene pool मतलब ये मान लीजिए कि सेम स्पीसीज के ही पूरे आपको वैरायटीज वगैरह प्लांट मिलेंगे, तो उनके बीच में Hybridization बहुत आसानी से हो जाएगा, 100% फर्टिलिटी मिलेगी। यही अगर मैं बात करूं यहाँ पर secondary gene pool, secondary gene pool में जो Hybridization है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट इन Hybridization. Hybridization में यहाँ पर दिक्कत आती है, क्यों आती है? Due to the ploidy difference, ploidy में डिफरेंस आ गया। भाई मैंने कहा ना यहाँ पर ट्रिटिकम एस्टिवम, इसकी अपनी एक Gene pool हो गई, ड्यूरम की अपनी एक Gene pool हो गई। जैसे ट्रिटिकम एस्टिवम जो हेक्साप्लॉइड है, ये टेट्राप्लॉइड है, इसके अंदर कितना भाई आपका 42 है तो उसके अंदर 28 ही है, प्लॉइडी डिफरेंस हो गया, इसके अंदर क्रोमोसोम ज़्यादा है, इसके अंदर क्रोमोसोम कम है, तो किसी के अंदर क्रोमोसोम ज़्यादा, किसी के अंदर क्रोमोसोम कम। ऐसे में अगर उनकी क्रॉसिंग कराओगे तो सीधी सी बात है पेयरिंग नहीं हो पाएगी मियोटिस अपने अपनी माइसोस की अपनी सेल डिवीजन के दौरान, और फिर बाद में फर्टिलिटी नहीं बनेगी, फर्टाइल गैमीट नहीं बनेंगे, तो फर्टिलिटी धीरे धीरे से कम हो जाएगी। तो यहाँ पर प्लॉइडी डिफरेंस की वजह से Hybridization में दिक्कत आती है। एक होता है Tertiary gene pool, जहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली डिफिकल्ट, यहाँ पर ऐसा है कि भाई हमने स्पीसीज तो छोड़ो, हम अलग जीनस में ही चले गए, हमने जीनस ही बदल दिया। ये कुछ ऐसा हो गया जैसे कि मान लीजिए आप टमाटर का क्रॉस करा रहे हो बैगन के साथ, आप ऐसा मान लीजिए कि हमने गेहूं का क्रॉस करा दिया मस्टर्ड के साथ, ये कुछ इस तरह की कंडीशन हो गई जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पर डिफिकल्ट हो गया Hybridization में, वो Tertiary gene pool हो गया अपना। तो इस तरह से तीन Gene pool बनाया, primary gene pool, secondary gene pool और Tertiary gene pool. इस पर क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा गया है इसके कंसेप्ट पर और इसके टर्म पर कि भाई जो Gene pool का कंसेप्ट है ये किसने दिया है, ठीक है। और दूसरा एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि Gene pool जो टर्म है, जो शब्द है, ये किसने दिया है। Gene pool का जो कंसेप्ट है वो दिया है आपका हरलान एंड डी वैट ने। किसने दिया है? हरलान एंड डी वैट ने। ये अच्छे से नोट कर लेना, हरलान एंड डी वेट, दो वैज्ञानिक है हरलान एंड डी वेट। और Gene pool जो शब्द है ये दिया है डॉब्जनेस्की ने, नाम थोड़ा अजीब है, D O B D O B Z H A N S K Y, Dobzhansky ने। ठीक है, ईयर याद करने की जरूरत नहीं, चाहो तो लिख लो। इसका 1971 है, यानी कंसेप्ट दिया था 1971 में, और जो टर्म है वो दी थी 1951 में। बस ये इंपॉर्टेंट तो ये है, वैज्ञानिक याद रखना। Gene pool concept Harlan and de Wet ने दिया था, वहीं Gene pool शब्द आपका डॉब्जनेस्की ने दिया था। बात समझ में आ गई। ये हो गया भाई अपना Gene pool.